Hello friends, आज मैं अपने kitchen में लेके आई हूँ बहुत ही टेस्टी सी breakfast recipe जो सिर्फ 10 मिनट के अंदर बन के तैयार होने वाला है। आप इसे टी टाइम पे या बच्चों के लंच बॉक्स में या तो आपके घर कभी कोई गेस्ट आए तो आप इस recipe को सिर्फ 10 मिनट के अंदर बनाकर enjoy कर सकते हैं। जो भी इस recipe को खाएगा सच में आपकी तारीफ़ करेगा। तो आप कई बार जो है कई तरह के पकौड़े खाए होंगे, लेकिन एक बार इस तरह से आप lauki ke pakode बनाइए, सच में आपको बहुत ही पसंद आने वाला है। अगर आपके बच्चे जो है लौकी की सब्जी, दाल या कोई recipe खाना नहीं पसंद करते हैं तो आप एक बार इस तरह से lauki ke pakode उन्हें खिलाइए, वो भी लौकी के दीवाने हो जाएंगे। तो चलिए इस recipe को बनाना शुरू करते हैं। Welcome back to my channel. सबसे पहले हमें ले लेना है लौकी। सबसे ध्यान देने वाली बात यह है कि लौकी एकदम सॉफ्ट वाली होनी चाहिए। तो यहाँ पर मैं आधे lauki ke pakode बनाऊंगी, इसलिए मैंने आधी लौकी कट करके साइड में रख दिया है। अब इसके हमें सबसे पहले क्या करना है, इसके छिलके उतार लेने हैं। तो यहाँ पर मैंने लौकी के सारे छिलके उतार लिए हैं और ये, ये जो साइड के हैं ना हिस्से इसके, इसे हम कट करके निकाल देंगे और इसे हम अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे। वॉश करने के बाद अब हमें क्या करना है, लौकी के एकदम पतले पतले से स्लाइस करने हैं। स्लाइस हमें ज़्यादा मोटे नहीं रखने हैं, नहीं तो क्या होगा कि जब हम इसके पकौड़े बनाएंगे तो लौकी अंदर से कच्चा ही रह जाएगा। तो इसलिए हमें स्लाइस जो है ना एकदम पतले पतले करने हैं। अगर आप चाहे तो इसको चिप्स कटर से कट कर सकते हैं, लेकिन क्या होगा कि चिप्स कटर से हम इसको कट करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा पतला हो जाएगा। तो आप इसको चाकू से ही कट करिए, बहुत ही आसानी से कट हो जाता है। यहाँ पर मैं आपको जो लौकी की स्लाइस दिखा रही हूँ, कुछ इस तरह से स्लाइस होने चाहिए। तो यहाँ पर लौकी हमारी कट गई है। अब हमें बनाना है इसके लिए बैटर। तो चलिए अब हम बैटर बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर हमें लेना है एक बर्तन, इसमें हम डाल देंगे एक कटोरी बेसन। तो मैंने यहाँ पर आधे जो है लौकी यूज किए हैं, तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी बेसन लिया है। बेसन डालने के बाद अब इसमें हम डालेंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट। अगर आप चाहें तो इसको बारीक बारीक कट करके भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर पेस्ट यूज किया है। अदरक लहसुन का पेस्ट डालने के बाद मैंने यहाँ पर डाल दिया है बारीक कटी हुई हरी मिर्च। इसके बाद हम डालेंगे बारीक कटी हुई हरी धनिया। अगर आप चाहें तो यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर भी यूज कर सकते हैं, लेकिन मैंने सिर्फ हरी मिर्च डाला है। अब आधा चम्मच लेंगे अजवाइन, उसको हाथों पे क्रश करेंगे और इसे भी हम इसमें डाल देंगे। अजवाइन के बगैर तो पकौड़े जो है अधूरे रहते हैं। अब आधा चम्मच यहाँ पर डालेंगे हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक उसके बाद हम डाल देंगे। नमक डालने के बाद यहाँ पर अब हम और कोई चीज़ें नहीं ऐड करेंगे। अब यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा करेंगे पानी ऐड और इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। यहाँ पर हमें इकट्ठे पानी नहीं डालना है, नहीं तो क्या होगा, बैटर एकदम पतला हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने क्या किया है कि बैटर में थोड़ा थोड़ा पानी ऐड किया है और इसको मिक्स किया है। सबसे ध्यान देने वाली ये बात है कि यहाँ पर बैटर में जो है ना गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए। यहाँ पर हमने बैटर को खूब अच्छी तरह से मिक्स किया है। तो यहाँ पर बैटर मुझे अभी थोड़ा थिक लग रहा है तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा और पानी ऐड करूँगी और इसे अच्छी तरह से मिक्स करूँगी। बैटर हमारा एकदम पतला भी नहीं होना चाहिए, गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए, ताकि जब हम पकौड़े बनाए तो लौकी के स्लाइस पे अच्छी तरह से इसकी कोटिंग हो सके। तो यहाँ पर बैटर कुछ इस तरह से है और बन के रेडी भी हो गया। यहाँ पर मैं एक पीस लौकी का डाल के भी आपको दिखा रही हूँ, ये देखिए कुछ इस तरह से होना चाहिए कि लौकी पे अच्छी तरह से इसकी कोटिंग हो जाए। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस में मैंने पहले से ही रख दिया था ऑयल। ऑयल हमारा गर्म हो गया है। जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा हम गैस के फ्लेम को लो कर देंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे ना, लौकी के सारे स्लाइस एक एक करके बेसन में अच्छी तरह से कोटिंग करेंगे और उसको तेल में डालते जाएंगे। कढ़ाई में जितनी जगह है ना उस हिसाब से हम लौकी के पीसेस यहाँ पर डालेंगे। ज़्यादा पीसेस नहीं डालेंगे, नहीं तो क्या होगा कि आपस में लौकियाँ चिपक जाएंगी और फिर वही लौकी जो है ना पकौड़े टूटे टूटे से निकलते हैं। तो इसलिए जो है हम जितनी कढ़ाई में जगह है ना उसी हिसाब से इसमें पीसेस डालेंगे। तो ये देखिए जैसे ही मतलब हम पीसेस डाल लेंगे ना, गैस को यहाँ पर मीडियम फ्लेम पे कर लेंगे। अब ये देखिए लौकी जैसे ही एक साइड से थोड़ा सा ब्राउन हो जाएगा उसको हम दूसरे साइड से पलट देंगे और इसको हम पलट पलट के खूब अच्छा सा कलर आने तक इसको हम पकाएंगे मीडियम फ्लेम पे। हाई फ्लेम पे हम नहीं पकाएंगे, नहीं तो क्या अगर लौकी अंदर से कच्चा रह जाएगा और ऊपर से बेसन जो है ब्राउन हो जाएगा। यहाँ पर मैंने इसमें जो है ना ज़रा सा भी बेकिंग पाउडर या बेकिंग सोडा नहीं यूज किया है, फिर भी जो है एकदम फुले फुले हमारे पकौड़े यहाँ पर बनके तैयार हो गए हैं। तो यहाँ पर पहला बैच जो हमारा हो गया है फ्राई। अब इसे हम क्या करेंगे, इसको निकाल लेंगे और इसे हमें एक छन्नी वाले बर्तन में निकाल के रखना है ताकि इसमें जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल है इसके सारे ऑयल्स निकल जाए। तो यहाँ पर ये देखिए बहुत ही अच्छा सा कलर आया है, बहुत ही टेस्टी सी recipe, आप भी इसे एक बार ज़रूर बनाइए। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ पहले चैनल को subscribe कर लीजिए, बेल आइकन की घंटी को भी प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी जो भी वीडियो है इसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो जैसे हमने पहला बैच फ्राई किया है ना, बाकी के भी सारे जो है ना पकौड़ों को हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने सारे पकौड़े खूब अच्छी तरह से फ्राई कर लिया। पकौड़े एकदम फूले फूले और एकदम क्रिस्पी पकौड़े बनके तैयार होने वाले हैं। पकौड़े तो आप कई बार कई तरह के खाए होंगे, लेकिन एक बार इस तरह से lauki ke pakode खाइए, सच में आप इसको हफ्ते में मतलब हर दूसरे दिन इस recipe को बनाना पसंद करेंगे। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, जितने भी lauki ke pakode थे ना सारे पकौड़ों को मैंने यहाँ पर बना के तैयार कर लिया है। इन पकौड़ों को हम किसी भी चटनी के साथ खा सकते हैं। आप अपने मनपसंद किसी भी चटनी के साथ सर्व करिए, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो ये देखिए सुपर डुपर डिलीशियस हमारे जो है lauki ke pakode यहाँ पर बन के तैयार हो गए हैं।
इसे मैंने यहाँ पर क्या किया है ना, इसे इमली की चटनी के साथ सर्व कर लिया है। मैं इमली की चटनी बना रखी थी, बना के स्टोर कर रखी थी, तो मैंने इसी के साथ इसको सर्व कर लिया। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही डिलीशियस सी recipe है। सबसे बड़ी बात यह है कि ये सिर्फ 10 मिनट के अंदर बनके तैयार हो जाता है। तो आप भी एक बार इस recipe को बनाइएगा और फुल enjoy करके खाइएगा। अगर आपके बच्चे लौकी नहीं खाना पसंद करते ना, वो भी सच में आपसे बार बार इसे खाना पसंद करेंगे। तो आप एक बार इस तरह से lauki ke pakode बनाइए और अपनी पूरी फैमिली के साथ enjoy करके खाइए। अचानक से अगर आपके घर कभी कोई गेस्ट आ जाता है और आपके पास ज़रा सा भी टाइम नहीं होता है कि आप उन्हें चाय के साथ क्या सर्व करें, तो सिर्फ 10 मिनट के अंदर इस recipe को बनाकर उनके आगे सर्व करिए और तारीफ़ ही तारीफ़ खा पाइए। जो भी खाएगा सच में वो आपकी तारीफ़ करने वाला है। बहुत ही डिलीशियस सी recipe है, सिर्फ 10 मिनट के अंदर बन के तैयार होने वाला है। तो आप इस recipe को बनाइए और गर्मा गर्म चाय के साथ सर्व करिए और तारीफ़ ही तारीफ़ पाइए। यहाँ पर मैं आपको एक लौकी के जो है ना स्लाइस तोड़ के भी दिखाऊंगी कि लौकी अंदर से कितनी अच्छी तरह से पक गया है। ये देखिए, लौकी हमारी अंदर तक बहुत ही अच्छी तरह से पक गई है। तो अगर आपको हमारी जो है ना lauki ke pakode ki recipe ज़रा सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को like करिएगा, channel को subscribe करिए, बेल आइकन की घंटी को प्रेस करना मत भूलिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। और हाँ, recipe आपको हमारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर करिएगा कमेंट। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।